इस वक्त जमशेदपुर से आ रही है, जहां शहर में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। ट्रक ने काम पर पैदल जा रहे तीन मजदूरों को रौंद दिया है। घटनास्थल पर एक मजदूर की मौत हो गई है, जबकि दो मजदूर गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं। उन्हें इलाज के लिए एमजीएम लाया गया है। उनकी हालत गंभीर है, जिसके बाद उन्हें टीएमएच रेफर कर दिया गया। वहीं दूसरी तरफ ट्रक छोड़कर ट्रक चालक फरार हो गया है। पुलिस ट्रक को जब्त कर मामले की जांच में जुट गई है। एमजीएम थाना क्षेत्र के NH 33 की यह घटना है। तो एक बेकाबू ट्रक का कहर देखिए, पैदल जा रहे मजदूर को रौंद दिया। तीन मजदूरों को रौंदा है, जिसमें दो की मौत हो गई है, जबकि एक की हालत नाजुक बनी हुई है। ट्रक छोड़कर ट्रक चालक फरार हो गया है। ज्यादा जानकारी दे रहे सहयोगी पीयूष इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। पीयूष, ये दर्दनाक हादसा कैसे हुआ और क्या कुछ अपडेट, क्या आरोपी ट्रक चालक को पकड़ा गया है?
देखिए, ट्रक और ट्रक चालक जो है पुलिस के गिरफ्त में है। ट्रक को भी बरामद कर लिया गया है और साथ ही साथ जो घायल है, जो दो लोग गंभीर रूप से घायल है, उनका टीएमएच में इलाज चल रहा है, लेकिन उनकी स्थिति अभी नाजुक बनी हुई है। और एक की मौत घटनास्थल पे ही हो गई थी, जिसको लेकर पुलिस पोस्टमार्टम करवा के उसके परिजन को जो है सब सौंप देंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अब वहां पे लोग जो है मुआवजे की डिमांड कर रहे हैं, तो वहां पे ये थाना प्रभारी के साथ वार्ता चल ही रहा है। जी,
तो क्या लोगों से बातचीत चल रही है? प्रशासन की टीम, थाना प्रभारी पहुंचे और कोई बड़े अधिकारी पहुंचे हैं बातचीत के लिए?
अभी थाना प्रभारी ही वहां पे पहुंचे हैं और लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही साथ जो मुआवजा है उसकी भी बात चल रही है, तो अभी वार्ता लगातार चल रही है। आशंका है कि डीएसपी भी पहुंचे, लेकिन अभी तक डीएसपी पहुंचे नहीं है। थाना प्रभारी स्तर से ही बातचीत हो रही है। जी
ये बताइए, जिन दो मजदूरों की मौत हुई है, क्या उनकी शनाख्त हो पाई है पीयूष?
देखिए, अभी उसके परिजनों को बुलाया गया है, शिनाख्त हो चुका है, वो डिमना के ही रहने वाले हैं। तो जो उसके परिजन है वो परिजन पोस्टमार्टम हाउस पहुंचेंगे और वहां पे उनको सुपुर्द कर दिया जाएगा उनके सबको। जी।
नजर बनाए रखिए, अपडेट्स लेंगे आपसे। फिलहाल शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो जमशेदपुर में रफ्तार का कहर देखने को मिला है। बेकाबू ट्रक ने पैदल जा रहे तीन मजदूरों को रौंद दिया, जिनमें से दो की मौत हो गई है, जबकि एक की हालत नाजुक बनी हुई है। उसे गंभीर हालत में टीएमएच में भर्ती कराया गया है। इस बीच हादसे के बाद आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दिया और मुआवजे की मांग कर रहे हैं। थाना प्रभारी दलबल के साथ मौके पर पहुंचे हैं। लोगों को समझाने की कोशिशें चल रही हैं। हालांकि अब तक बात नहीं बनी है, लेकिन लोगों को समझाने की कोशिश की जा रही है पुलिस और प्रशासन के द्वारा।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।